नमस्कार दोस्तों, मैं नीरज इंटरप्राइजेज कानपुर से, और मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ Dona plate का काम business kaise start करना है, कैसे क्या करना है। छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी जानकारी मैं आपको आज दूंगा और अपने चैनल के माध्यम से लोगों को ये समझाऊंगा रोज़गार कैसे करना है। बहुत सी जगह आप क्या है काम कर रहे हैं Dona plate का, या कुछ लोग कर रहे हैं, कुछ लोग फेल हो जाते हैं, कुछ लोग अच्छे से स्तर से काम कर रहे हैं। लेकिन मेरा मोटिव यही है कि अगर आप काम स्टार्ट करें तो अच्छी तरह से जानकारी ले करके तभी काम को स्टार्ट करें। और मैं क्या है आज आपको कैसे क्या काम करना है, किस तरह से बनाना है माल को, किस तरह से मार्केटिंग करना है, कितना प्रॉफिट है, ये सारी चीज़ें मैं आपको पूरी जानकारी जो है अच्छे से दूंगा इस विषय में। और क्या है, जैसे Dona plate का आप नया स्टार्टअप करना चाहते हैं तो इसकी जो मशीनें आती हैं इनको मैनुअली आप मशीनें लेकर के स्टार्ट कर सकते हैं, या फिर आप जो है ऑटोमेटिक से भी स्टार्ट करते हैं। मैनुअली क्या है सर, मेरे पास में कम से कम ये मान चलिए कि दस हज़ार रुपये से रेंज चालू हो जाती है। लेकिन क्या है, दस हज़ार रुपये की रेंज जो चालू होती है इसमें बहुत अच्छी मशीनें नहीं आती हैं जिनको आप लगा के काम कर सकें। बहुत से लोग क्या करते हैं, दस हज़ार में बिजनेस बताते हैं, बीस हज़ार बिजनेस बताते हैं, पच्चीस हज़ार बिजनेस बताते हैं, लेकिन होता क्या है, लोग सही जानकारी तक पहुंच नहीं पाते हैं। हम आपको ये बताना चाहते हैं, जो मशीन आप स्टार्ट करें कम से कम इतना प्रोडक्शन हो आपका कि डेली का आप पाँच सौ रुपये, हज़ार रुपये कमा सकें। इस विषय में आज जानकारी देना चाहता हूँ कि जैसे जो भी मशीनें आप लगाएं वो ऑटोमेटिक से ही शुरुआत करें, क्योंकि मैनुअली मशीन से आपका कोई भी प्रॉफिट नहीं होने वाला है। क्योंकि आज की डेट में क्या है, इतनी लेबर महंगी है जिसके कारण ढाई से तीन सौ रुपये लेबर ही चार्ज करती है। तो कम से कम अगर ऑटोमेटिक मशीन लगाएंगे हज़ार से पाँच सौ रुपये आपको प्रॉफिट होगा। तो इसके लिए सबसे पहले मेरे पास मशीन आती है सिंगल डाई की, जो सबसे कम कीमत की पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से स्टार्ट है। अगर इसको आप मशीन लगाते हैं तो इस मशीन की कीमत जो है पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये है और इसमें प्रोडक्शन जो होगा पंद्रह से बीस हज़ार दोने दस आठ से दस घंटे का प्रोडक्शन होता है। इसमें क्या है, मल्टीपर्पज़ अलग अलग साइज से आप दोने बना सकते हैं। जैसे कि हमने आपको दोना दिखाई, ये सैंपल रखे हुए हैं। सबसे छोटी जो होती है चार इंच की कटोरी होती है, उससे बड़ी कटोरी छः इंच की आती है, उससे बड़ा कटोरा ये आता है सात इंच का आता है, दोना बोलते हैं कटोरा। इसमें क्या है, डबल समोसे चलते हैं और आपका इसमें बतासे वाला चलता है, जो पानी पूरी बतासे हम लोग खाते हैं। इसकी मैंने आपको बताया कि दोने का काम कैसे, मतलब किस सैंपल, जैसे ये देखते हैं आप दोना, ये छोटा साइज है चार इंच का बोलते हैं। इसमें लगभग क्या है, एक किलो अगर माल आप लेते हैं मार्केट से अस्सी से सौ जी एस एम में, तो लगभग सात से साढ़े सात सौ पीस आपके बनते हैं। ये चलता है पानी पूरी, चटनी, छोटे जो बतासे दुकानदार होते हैं, सबसे ज़्यादा डिमांडेबल आइटम है। ये छः इंच का दोना है रेगुलर साइज, जो आपका हर जगह आपको हर जगह मार्केट में मिल जाएगा। ये सबसे ज़्यादा डिमांडेबल आइटम है। इसमें क्या है कि आपके छः इंच के समोसे सिंगल चलते हैं, सिंगल समोसे के लिए। अब जैसे ये सात इंच बोलते हैं, इसको कटोरा बोलते हैं हम लोग, सात इंची कटोरा। ये क्या है, सात इंची कटोरा आपका डबल समोसे में चलता है, छोले में चलता है, दुकानदार छोले समोसे के लिए आठ इंची कटोरा है, उससे बड़ा, जैसे बहुत जो स्टैंडर्ड दुकानें हैं उनमें आठ इंच का आइटम मांगते हैं तो आप इसको दे सकते हैं। फिर इसके बाद में ये बारह इंच की थाली है आपकी, बारह इंच की थाली भी निकल जाती है आसानी से। फिर आपकी ये चौदह इंची थाली है, फिर बीच के साइज़ तेरह इंची आते हैं, और भी प्लेट्स हैं अलग अलग डिज़ाइन में आप लेके आप स्टार्ट कर सकते हैं। कहने का मतलब यही है कि स्टार्टिंग आप पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से मशीन स्टार्ट कर लिए, जिसमें जो मशीन देंगे उसमें कई आइटम आपके बनते हैं। इसके बाद में क्या है कि आपका वीडियो देखना चाहें तो वीडियो हमारा पीछे जो चल रहा है इस समय, इसमें ये वीडियो आप देख सकते हैं। ये सिंगल डाई का पूरा मशीन है, इसमें आपको एक एक चीज़ की जानकारी दी जाती है, कैसे मशीन चलाना है, लड़का हमारा घर पे जाता है, आपको मशीन इंस्टॉल करना, क्या करना और गारंटी वारंटी से ले करके सारी जिम्मेदारी हमारी होती है एक साल तक। बहुत से लोग मशीन बेचने वाले पाँच साल दस साल जीवन भर की गारंटी लेते हैं, लेकिन ऐसा कहीं कोई नहीं करने वाला है। आप हमारी कंपनी में एक बार आइए, विजिट करिए, आपको अच्छा लगे स्टार्ट करिए और हंड्रेड परसेंट आपको जो जानकारी होगी वो बिल्कुल सही होगी। बहुत से लोग क्या करते हैं, बाई बैक का ऑप्शन रखते हैं। माल को क्या करते हैं कि लोग कि मुझे माल दे दो बना करके, मैं आपको डेढ़ सौ रुपये हज़ार दूंगा, ढाई सौ रुपये हज़ार दूंगा, चार सौ रुपये हज़ार दूंगा। अगर इसका आप सही कैलकुलेशन कर लें, सही कैलकुलेशन का मतलब ये है कि मान लीजिए दस हज़ार दोने बनाते हैं छः इंच के अगर, तो लगभग आपका दस हज़ार पीस में बाईस किलो माल लगता है। तो बाईस किलो की माल की कीमत कीमत आप जोड़ते हैं तो लगभग ग्यारह से बारह सौ रुपये खर्चा आ जाता है। बहुत से लोग आपको क्या करते हैं कि पंद्रह सौ, डेढ़ सौ रुपये अगर हज़ार कोई बनवाई दे रहा है आपको, तो लगभग दस हज़ार दोने की पंद्रह सौ रुपये बनवाई हो गई। और मटेरियल की अगर कॉस्ट जोड़ देंगे बारह सौ रुपये तो सत्ताईस सौ, सत्ताईस सौ रुपये में दोना सर नहीं बिकता कहीं पे भी, ये आप भी समझदार हैं। ये क्या होता है, सिर्फ मशीन बेचने का लोगों का फंडा है कि कस्टमर को किसी तरह बहका करके समझा करके मशीन को ज़्यादा रेट पे बेचना। और क्या है कि आप अगर मार्केट में बेचने जाते हैं बारह सौ की चीज़ में आप छः सौ प्रॉफिट रखते हैं तो अठारह सौ रुपये तक आपका छः इंच का दोना आराम से बिकेगा। कहीं पे भी बेचिए, गांव में, देहात में, शहर पे, होलसेल प्राइस पे बेचेंगे तो लगभग पाँच सौ रुपये दस हज़ार पीस का प्रॉफिट है। अगर एक मशीन सिंगल डाई की मशीन चलाते हैं आप और आठ से दस घंटे काम कर रहे हैं तो इसमें ये मान चलिए कि मोटा मोटा आपका सात सौ से आठ सौ रुपये प्रॉफिट आता है, पंद्रह हज़ार दोने बनते हैं तो पाँच सौ रुपये और क्या नाम पाँच सौ रुपये पचास हज़ार पाँच हज़ार पीस का मोटा मोटा ढाई सौ साढ़े सात सौ रुपये आपके सारे खर्चे काटने के बाद लगभग आपको जो प्रॉफिट आता है वो पाँच सौ रुपये एक मशीन से निकलता है। इसी में फिर डबल डाई मशीन आता है जो कि स्क्रीन पे चल रहा है मेरा वीडियो, आप देखिए डबल डाई का। इसमें क्या है, डबल डाई की मशीन है, ये लगभग तीन हज़ार पीस का प्रोडक्शन करती है, तीन हज़ार पीस बनाती है। इसमें डिपेंड होता है सर आपके आइटम क्या क्या बनाने हैं। अब जैसे मशीन तो आप आठ इंची बेस की भी लोग पच्चीस हज़ार की दे रहे हैं, कोई बारह इंची बेस की देता है, कोई चौदह इंची बेस की देता है। लोग बोल देते हैं कि चौदह इंच तक मेरा आइटम बन जाएगा, लेकिन आपको जानकारी नहीं होती क्योंकि आप बिल्कुल स्टार्टिंग करने के लिए नए होते हैं। जो कि कहीं से भी मशीन लें तो पहले मशीन को समझें कि उसका बेस साइज कितना बड़ा है, मशीन के रोलर कितने बड़े हैं, मशीन में मोटर कितने एचपी का लगा है, मशीन में मोटर कौन से ब्रांड का लगा हुआ है। लोग मार्केट में बहुत से लोकल ब्रांड है, चला करके दिल्ली में मोटर लगा देते हैं, कानपुर के लोकल ब्रांड है उनको लगाते हैं। लेकिन क्या है, मशीन चार पाँच घंटे, ढाई घंटे, तीन घंटे चल रही है, उसके बाद में मशीन ब्रेक हो जाती है, खड़ी हो जाती है। फिर आप उनको फ़ोन करते हो, वो फ़ोन रिसीव नहीं करते हैं। तो इससे पहले मशीन लेने से पहले सही जानकारी आप कर लें कि मोटर कौन सी कंपनी की लग रही है, अगर ब्रांडेड है वहीं से मशीन लें। डाई देख लीजिए, डाई भी ब्रांडेड होनी चाहिए आपकी, रोलर भी ब्रांडेड क्या है, रोलर का साइज़ देख लीजिए कितना है, बेस साइज़ मशीन का देख लीजिए, रोलर का बेस साइज़ कितना है। और डबल डाई की मशीन की बात करें, डबल डाई की मशीन में भी आप क्या है, प्रोडक्शन तीन हज़ार पीस का करते हैं, सिंगल डाई में पच्चीस सौ पीस करते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया मशीनों के बारे में, और भी आइटम मेरे पास मशीनों के हैं, आप आएँ एक बार विजिट करें। मशीन मेरे पास पच्चीस हज़ार की भी है, तीस हज़ार की भी है, पैंतीस हज़ार की भी है सिंगल डाई पे। और यही डबल डाई मोटर वाली मशीन लेते हैं तो मशीन जो है मेरे पास पैंतीस हज़ार से डबल डाई से स्टार्ट है। स्टार्टिंग करने के लिए डबल डाई पैंतीस हज़ार से करते हैं, लेकिन क्या आइटम छोटे बड़े सभी आइटम नहीं बना सकते हैं आप। आप छोटे ही आइटम बनाने के बाद में दूसरी मशीन स्टार्ट करें, कम से कम एक बार आप स्टार्टिंग करने के बाद कम पूंजी से स्टार्ट करें, जरूरी नहीं है आप एक लाख रुपए दो लाख रुपए लगा के करें, आप छोटी मशीन लगाइए। फिर क्या, जैसे मैंने बताया लोग क्या करते हैं मार्केट में माल का लेन देन का, मेन मेरी मशीन बेचने का फंडा नहीं है। कस्टमर आए अपनी चॉइस से पसंद करे, मशीनें देखे मेरी फैक्ट्री में आके, या खुद की मैन्युफैक्चरिंग है, आप यूनिट पे आइए, देखिए, सारी चीज़ें समझिए, मशीन आपको पसंद आती है या जैसा कि मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ, आपको अगर कुछ लगता है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए मेरे वीडियो में। और दूसरी चीज़ क्या है, लोग कह देते हैं, बहुत से कानपुर में बहुत से डीलर बैठे हैं, दलाल बैठे हुए हैं, जो क्या करते हैं, एक फैक्ट्री में चार चार दलाल मिलेंगे आकर के उसी फैक्ट्री में आपको दिखाएंगे ला करके, दूसरी जगह विजिट करेंगे फिर लेकर के वहीं पे आएंगे। लेकिन क्या है, जो ब्रोकर होते हैं, जो ट्रेडर होते हैं, वो आपको सही मशीन नहीं दे पाएंगे कभी भी। जब तक आप मैन्युफैक्चर से माल खरीदेंगे तभी आपको सही माल और सही जानकारी मिलेगी। आप आइए, अपनी फैक्ट्री रॉ मटेरियल पेपर की भी है, आपको मार्केट से चार रुपये किलो तीन रुपये किलो पेपर मेरे यहाँ हमेशा कम मिलेगा। और मेरे पास में अगर आप बाई बैक का ऑप्शन करना चाहते हैं तो मेरे साथ भी कर सकते हैं, लेकिन क्या जो मार्केट रेट चल रहा है उस रेट पे कर सकते हैं, लेकिन सब में सब कस्टमरों को नहीं। ये कानपुर से लगभग सौ किलोमीटर दूरी में जो भी मेरे कस्टमर हैं वो मेरे साथ काम कर सकते हैं। अब हम कहें अगर 500 किलोमीटर से कोई आ रहा है उसके साथ बाई बैक का ऑप्शन कर ले, नहीं हो सकता है, क्योंकि आपका ट्रांसपोर्ट चार्ज बहुत लगता है। जैसे मान लो मैं सौ रुपये बोरी पे कन्वेंस देता हूँ, ट्रांसपोर्ट चार्ज देता हूँ, अब कोई 500 किलोमीटर है तो पाँच सौ पाँच सौ किलोमीटर से सर नहीं लगेगा सौ रुपये, उसमें माल आएगा डैमेज हो जाएगा। सौ पचास किलोमीटर में क्या है, आप गाड़ी लेके आइए अपनी, इधर से कच्चा माल ले जाइए, उधर से माल तैयार करके लाएं वो दे जाइए, और साथ में अपना जो पेमेंट बनता है उसको लेते जाइए। एक बार फैक्ट्री विजिट करिए हमारा, आकर के देखिए। कानपुर में मेरा आवास विकास केशवपुरम में पड़ता है फैक्ट्री, नीरज इंटरप्राइजेज पे आपको गूगल पे लोकेशन मिल जाएगी। और अधिक से अधिक जानकारी के लिए अगर आप हमारे चैनल पर जुड़ना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और क्या नाम जो है नई वीडियो आती है तो आप उस पर जो है हमेशा अपडेट रहेंगे नई वीडियो पे। अभी आपको मशीन हमने बताया कि मशीन आप कहाँ से लेके स्टार्ट कर सकते हैं। दूसरी चीज़ क्या है, आगे मैं इसके बाद में जो वीडियो डालूंगा मशीन को कैसे इंस्टॉल करना है, कैसे मशीन को रिपेयर करना है, जो व्यक्ति मशीन लेके फंस चुके हैं उनकी समस्या मैं जो भी मशीनें ख़राब हैं आप मेरे से ठीक करा सकते हैं, उसकी मैं प्रॉपर आपको सर्विस दे सकता हूँ। और अगर आपको लगता है मशीन चेंज करके दूसरी मशीन लेना चाहते हैं तो मेरे से ले लीजिए। और इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो मैं डालूंगा वो भी Dona plate paper machine का ही होगा, उस पर कैसे इंस्टॉलेशन करना है, जो लोग व्यक्ति मशीन पैसा लगा के ख़राब कर रखी है वो मेरे साथ मेरे से बात करें, मैं उनकी मशीन ऑनलाइन सही करा दूंगा या फिर मेरे वीडियो के माध्यम से एक से छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी चीज़ें आपको समझाऊंगा। और एक बार विजिट करें, यही मेरी आपसे गुजारिश है। और काम करने से पहले एक बार मिलें, सब चीज़ समझें, ऐसे किसी फ्रॉड में मत फंसें। नमस्कार दोस्तों।